पूर्जप करने वाले के साथ है देखे ये तो हमारे लिए खुसी की बात है कि हमारा कुन्बा बढ़ रहा है साहिल खान के हम तो चाहते हैं कि हजारों खान हमारी पार्टी में आएं और हमारी फैमिली बढ़े यहाँ पर हमारे जो साहिल खान है उन लोगों का मात्र पूरी विदान सवा में चार हजार ओट है एक लाग 32 जार में से अगर चार हजार को माइनस कर दिया जाए तो सब पसमाना मुसल्मानों का वोट है ताही रसंगी लेकिन जन्दा में तो चर्चाएं यह हैं कि जो आपका सूट केस है वो साहिल खान के सूट केस के मुकाबले कुछ हलका पड़ गया है इमरान मसूत के बारे में मैं ये कहना चाहूंगा इमरान एक कर्मूनल आदमी है किसी की भी उसको वोट चाहिए वो मुसल्मान और हिंदू में लड़ाई करके मुसल्मानों का वोट हतियाना चाहता है साहिल खान की माँ सगुपता खान ने ये बयान दियाता कि हम पसमानदा मुसल्मानों को पसंद नहीं करते है नमस्कार स्वागत है आप सभी का BGT News Network पर और मैं हूँ आपके साथ विपिन चोधरी आज हमारे साथ बहुजन समाज पालिटी के वरिष्ट नेता नकुर विदान सभा से बहुजन समाज पालिटी के परभारी चोधरी ताहिर हसन जी मौजूद है विदान सभा चुनाओ का बिगुल बच चुका है आज हम इनसे बाच्चीत करेंगे और जानने का प्रियास करेंगे कि विदान सभा चुनाओ को लेकर इनकी तैयारी किस परकार की है और किस परकार से पायटी ने इन पर दाउं लगाया है तो किस परकार से इनकी जीत होगी ताहिर असन जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका बीजिती नूज नेटवर्क पर आपका भी स्वागत है धन्यवाद आप मेरे गाउँ आए मैं आपका तह दिल से सुक्रियादा करता हूँ तारी रसंजी परिक्षा की गड़ी आ गई है आपने पांच सालों में कितनी मेहनत की अब परिक्षा होने जा रही है आपकी और जो परिक्षा फलका जो तारीक है वो भी इसका भी ऐलान हो गया है तो किस परकार की आपकी तयारी है किस परकार से जीत हासिल होगी देखो यहाँ पर बहुजन समाच पार्टी का बलाग परमुक भी हूँ पहले भी हमारे परिवार से दो बार एजे बहुजन समाज पार्टी के कंडिडिट के रूप में परमुक की भूमी का निभा चुके हैं और मैं उपादख जिला पंचैत सारनपूर इंडिपेंडेंट जीत करके आया था असल में उननिस सो चुराणवे में मैंने बहुजन समाज पार्टी जोईन की थी 22 जोलाई उननिस सो चुराणवे को जब मैं यूद कॉंगरिस का जिला दक्ष सारनपूर हुआ करता था बैन जी की परती मेरी आस्ता थी बैन जी और मानिय कासीराम जी मुझे जोईन कराने के लिए आये थे तभी से मेरी बहुजन समाज पार्टी में आस्ता थी है और रहेगी लेकिन किसी सडियंतर के तहत नसीमदीन सिद्धीकी ने मुझे पार्टी से एक्सपेल करा दिया था और एक्सपेल होने के बावजूद यहाँ पर मैंने बहुजन समाज पार्टी के लिए काम किया 15 साल जो बहुजन समाज पार्टी के कंडिडेट के रूप में यहाँ आया मैंने उसको सपोर्ट किया और जीतवाया पूरी विधान सवानकुड इस बात को अच्छी तरीके से जानती है वही परत्यासी जब BJP के साथ आया मैंने उसका साथ छोड़ दिया था मैं उस परत्यासी के साथ नहीं था मैं बहुजन समाज पार्टी के साथ था इक्सपैल होने के बावजूद और मुझे उम्मीदी नहीं पूर्ण विश्वास है कि मान्ये राइन साथ ने मुझे चुनाओ लड़ने के लिए कहाता और आज भी मुझे पूर्ण विश्वास है कि बहुजन समाज पार्टी मुझे ही अपना कंडिडेट डिकलेर करेगी हाँ मैं जरूर कहना चाहता हूँ कुछ लोग कहते हैं कि धर्म सिंग जी के साथ है ऐसा कुछ नहीं मैं रेपूटीड फैमिली से आता हूँ मेरे भाई डिजीपी रह चुके हैं मेरी भावी मौजुदा कैपनेट मिनिस्टर है मेरी भतीज जे की एहलिया वर्क बोड की चेर परसन है मेरा बेटा इडिस्टिक जज है और मेरा समदी हाई कोर्ट जस्टिस इलाबाद रह चुका है मेरा सवाल ये है कि टिकट को लेकर किसी परकार का आपके मन में संसे है क्या नहीं मेरे मन में कोई संसे नहीं है इधर उधर से सुना आओं कि कुछ गड़बड होने वाली है लेकिन मेरे मन में अभी तक किसी परकार का संसे नहीं है मैं बहुजन समाज पार्टी को समर्पित हूँ रहूंगा था बहुजन समाज पार्टी जिसको भी चुनाय लड़ाएगी मैं बहन जी की परती मेरी आस्ता है सर्व समाज और सर्व हिता है हमारी पार्टी का नारा है मैं उसके तहत कार्ये करता रहूँगा ये मेरा वाइदा ह अब सवाल ये है कि जन्ता में तो शंचे है शाहिल खान जी ने बहुजन समाज पार्टी में एंट्री मारती है और चर्चाई हैं कि टिकट भी अब उनको दे रही है पार्टी देखें ये तो हमारे लिए खुसी की बात है कि हमारा कुनबा बढ़ रहा है शाहिल खान के आम तो चाहते हैं कि हजारों खान हमारी पार्टी में आएं और हमारी फैमली बढ़े मैं तो इतना ही कहना चाहूंगा कि मेरा तालुक मुसलिम गुजर समाज से है लेकिन मुसलिम गुजर समाज ही नहीं यहाँ पर गाड़ा तेली अनसारी जितने पस्मानदा मुसल्मान है जितने भी पस्मानदा मुसल्मान है वो आज सब मेरे साथ खड़े हैं और मुझे उम यहाँ पर हमारे जो साहिर खान है उन लोगों का मात्र पूरी विदान सवा में चार हजार ओट है एक लाग 32 जार में से अगर चार हजार को माइनस कर दिया जाए तो सब पसमांदा मुसल्मानों का ओट है और मुझे उम्मीद ही नहीं पूर्ण यकीन है कि हमारी बहेंजी जि बात में कतेश संसे नहीं है ताई रसंजी आप तो कह रहे हैं कि टिकट मुझे मिला है गोशना मेरे नाम की हुई है लेकिन जिन लोगों की गोशना हो गई है वो तो फिल्ड में कारिये कर रहे हैं और आप यहाँ घर पर बैठे हुए है नई ऐसी कोई बात नहीं मैं अभी संक्या बढ़ रही है मैं तो इतना कहुँगा काफिला हमारा बढ़ रहा है संगर्स हमारा जारी है काफिला हमारा बढ़ रहा है संगर्स हमारा जारी है जो साथ खड़े हैं और जो साथ खड़े हो रहे हैं उनका एहसान हम पर भारी है जो साथ खड़े हैं और साथ खड़े हो रहे हैं उनका एहसान हम पर भारी है दो गुना करके देंगे दो गुना करके देंगे उनके पसीने की कीमत उनके मान उनके सम्मान और विकास की जिम्मेदारी हमारी है मेरे पास ने सूट केस था, ने सूट केस है, मैं किसान फैमली से तालुक रखता हूँ साहिल खान के सूट केस के बारे में जनता जानती होगी, मुझे कुछ पता नहीं है मैं तो किसान हूँ, एक अंदाता हूँ, अपनी रोजी रोटी, खुद कमाता हूँ, उद खाता हूँ मुझे ऐसे लोगों से कोई सर्वपरी नहीं है, किसके पास क्या है, क्या नहीं है ये जनता जानती होगी, ताहिर ने कभी न ऐसा कहा है, और ना कहेगा मेरी पार्टी ने मुझे फिरी में ही, निश्वार्थ, यहां का कंडिडेट बनाया है और अभी तक मैं कंडिडेट हूँ, क्योंके डिकलियर किसी का यहां नहीं हूँ, अब मेरा ही टिक्ट यहां पर डिकलियर है ताहिर हसंजी, अब सवाल यह है, कि इमरान मसूद यहां से समाजवादी पार्टी में सामिल हुए उसके बाद चर्चाए सुरू ही, कि वो बहुजन समाज पार्टी में जाने वाले हैं आप भी मुस्लिम समाज के एक बड़े नेता हैं, इमरान मसूद भी बहुत बड़े चेहरे हैं मुस्लिम समाज के तो अब सवाल यह है कि बस्पा में उनकी कुछ बात बन नहीं पाई क्या, जो समाजवादी पार्टी में यह दुबारा फिर टिक गए देखो इमरान मसूद के बारे में मैं यह कहना चाहूंगा, इमरान एक कर्मूनल आदमी है, किसी की भी उसको वोट चाहिए, वो मुसल्मान और हिंदू में लड़ाई करके, मुसल्मानों का वोट हतियाना चाहता है, मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं एक सेकुलर आदमी हूँ, और अपनी सेकुलरता के जरीए, मैंने उसको दिखाया है, अगर हिमरान की हिम्मत है, मुसल्मान को तोड़ने में, तो मैं चेतावनी देता हूँ उसको, कि नकुड विधान सभाग से लड़कर के मेरे सामने दिखाए, यह आप लोगों को पता चल जाएगा, कि जनता ताहिर हस हसन के साथ है, विकास करने वाले के साथ है, मुसल्मानों का फैदा करने वाले के साथ है, या बोटी-बोटी करने वाले के साथ है, अब सवाल यह है, ताहिर हसन जी, कि यदि हम पिछले चुनाओ की बात करें, तो द्रम सिंग सेनी या नकुड विधान सभा से बाजबा के टिकट पर चुनाओ जीते और इम्रान मसूद दूसरे नमबर पर रहे अब द्रमजिंग सेनी भी सपा में और इम्रान मसूद भी सपा में यदि आपको टिकट मिलता है आप चुनाओ लड़ते हैं तो किस परकार जीत होगी इनकी तो ताकत बहुत हो गई है देखो मैं होसले वाला आदमी हूँ होसला रखता हूँ नेक नियत मंजिल आसान मैंने जिन्दगी में होसले के साथ काम किया है और होसला रखता हूँ पर मुखी भी इसी बात का परिमान है परमान है कि इमरान मसूद के कंडिडेट को मैंने धरा साई किया है और यहीं नहीं जब पाच पाच एमले और रसी साब मंतरी होते थे मैं उपाद्दक जिला पंचायत बना हूँ इनकी सत्ता होते इंडिपेंडेंट जीता हूँ यह भी इस बात का परमान है और मैं दो हज पार्टी बनाई थी एक टाप पार्टी बना करके चहोदी राजपाल सिंग को उसके कंडिडेट के रूप में मैदान में उतारा था साथ एसमली सेगमेंट यहां पर है जिन में ताहिर हसन का रिकोर्ड है कि मुझे पौने आठ हजार वोट उस वक्त मिला था बाकी विधान जबा में किसी को धाई सो मिलाता किसी को तीन सो मिलाता यह मेरा मेहनत का मेरी लगन का मेरी परिसरम का और समाज सेवा करने का जो जजबा है पबलिक उसको लाइक करती है मैं पबलिक की सेवा करता रहूँगा और मैंने एक अब अब ताहीर हसन जी मेरा आपसे बहुत बार बात कह रहे हो बलोग परमुक बनवाने में डॉक्टर ध्रहम सिंग सैनी का एहम रोल रहा ये जन्ता चर्चा करती है देखो जन्ता चर्चा के बात नहीं मैं थोड़ा पीछे जाना चाहूंगा पीछली बार जब जो मेरी भावी रजिया सुल्ताना है मौजुदा कैपन मिनिस्टर है उननिस सो पिचानवे में बलाक परमुक जीती थी और युने नहीं में इसलिए बनी थी तब भी हिंदू का और मुसल्मान का सरवजन का मेरे साथ वोट था दो हजार में मेरी दूसरी भावी बलाक परमुक बनी तब भी हिंदू मुझे बहुत आयत में मिला थ जजबा जो मैंने पाला है वो जजबा ये है समाज सेवा करने का समाज की खिद्मत करने का ये इस जजबे को कोई माई का लाल नहीं चीन सकता ये जजबा मेरे साथ मेरी कबर में दफन होगा परमुखी का जो चुना हुआ उसके बारे में आपने बताया लेकिन अब ये सवाल है कि साहिल खान एक तरह से आपको कड़ी टककर यहां पर दे रहे हैं टिकट के मामले में ये चर्चाएं और साहिल खान के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि वो जन्ता की लगातार सेवा कर हैं चाहे वो कोरोना का ला हो अब सर्दियों का मोसम हो चाहे कंबल वित्रन का हो रासन वित्रन का हो वो पूरी जन्ता की सेवा कर रहे हैं तो जन्ता उन्हें पसंद क्यों नहीं करेगी और आपको पसंद क्यों करेगी मैं इसके बारे में बताना चाहता हूं 2012 में चब चाहदी नाई दसन चुनाव लड़े थे बहुजन समाज पार्टी ने उनको टिक्ड दिया था लेकिन बहुजन समाज पार्टी ने उनका टिक्ड नाई दसन की गलती थी उसकी वज़े से काट दिया था लेकिन साहिल खान की मां सगुपता खान को टिकर दिया गया था जग जायर है कि साहिल खान की मां सगुपता खान की जमानत तब ये नकुड विधान सबा जो हाल की गंगो विधान सबा है नकुड विधान सबा हुआ करती थी उसकी जमानत जब्त हो गई थी और दूसरे 2019 में जब सपा, RLD और बसपा से मिल करके तबस्थम यहां से चुना उलड रही थी सबसे पहले साहिल खान की मां सगुपता खान ने ये बयान दिया था कि हम पस्मानदा मुसल्मानों को पसंद नहीं करते हम सगुपता खान के खिलाब जाकर के बारतिय जनता पार्टी को जिताने का काम करेंगे यह साहिल खान के खानदान की असलियत उसकी मां के बयान और यह जो अब से पहले कहता था कि मैं अखलेश जी के लिए लड़ाई लड़ता हूँ और अखलेश जी के लिए गला कटवाता हूँ ये वो साहिल खान है मैं नहीं जनता कि जनता उसको क्या चाहेगी क्या नहीं चाहेगी लेकिन मैं तो अपने बारे में कह सकता हूँ माननी है भेहन जी और माननी है रहीन साहब अगर उसको कंडिडेट उतारेंगे तो मैं उसके साथ रहूंगा ये मेरा वाइदा है चलिए तो ये थे बहुजन समाज पार्टी के वरिश नेता चोधरी ताहिर हसन जी जिन्होंने तमाम मुद्दों पर अपनी बेबाय रखने का काम किया है यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कीजिए नमस्कार